आज मैं आपको एक ऐसे चैनल का आइडिया देने वाला हूं जहां से आप हर महीने 600 से लेकर 1000 डॉलर तक की इनकम कर सकते हो। इस चैनल पर एक लाख सब्सक्राइबर भी नहीं है और आप यहां पे ध्यान से देखो मंथली अर्निंग है, एस्टिमेटेड है दस हजार डॉलर तक। तो यहां से कम से कम बता रहे हैं 621 डॉलर, 621 कम से कम अर्निंग है इस चैनल की। इतनी ज्यादा अर्निंग क्यों होती है बताता हूं। अगर हम यहां पे एस्टिमेटेड मान लें एक महीने में 700 डॉलर, तो अगर एक डॉलर की वैल्यू देखें तो लगभग उसमें चल रहा है तिरासी रुपये में। तो यहां पे अगर हम 700 इंटू एटी थ्री करते हैं तो एक महीने में हुए अट्ठावन हजार रुपये। ये मैं कम से कम लगा रहा हूं और आप एक महीने में इस चैनल से एक हजार डॉलर भी अर्न कर सकते हो। और आपको भाई अपना फेस नहीं दिखाना है, आपको अपनी आवाज भी रिकॉर्ड नहीं करनी है, आपके पास जो मोबाइल है इससे सब कुछ कर सकते हो। इतना अच्छा आइडिया शायद ही आपको कोई और मिलेगा। और आप एक नहीं, जितने आप चाहो उतने चैनल ग्रो कर सकते हो इस कैटेगरी में, लेकिन टाइम देना पड़ेगा। टाइम आपके पास है तभी इस वीडियो को देखना, टाइम दोगे तभी ये चैनल ग्रो होगा, अदरवाइज नहीं होगा। तो यार एक बार सोचो कि आपको अपना फेस भी नहीं दिखाना है, फिर भी आपको महीने के हजार डॉलर छह सौ डॉलर मिल सकते हैं, तो क्या गलत है इसमें। और कोई वीडियो ज्यादा ही वायरल हो गया तो एक महीने में आपके तीन से चार हजार डॉलर भी बन सकते हैं। मैं आपको इस वीडियो में एडिटिंग भी सिखाऊंगा, थंबनेल कैसे बनाना है वो भी सिखाऊंगा, कंप्लीट मैं आपको ट्यूटोरियल देने वाला हूं। और इस चैनल का नाम है इंस्पायर्ड मी। अभी आप इस चैनल को देखो, यहां पे आपको क्या काम करना पड़ेगा सबसे पहले ये देखो। अभी अगर हम इनकी वीडियोस पे व्यूज की बात करें तो यहाँ पे ज्यादा व्यूज नहीं है, तो इसको देखकर भागना नहीं है कि यहाँ पे तो व्यूज ही नहीं मिलते। तो यहाँ पे देखो दो हफ्ते में 1.8 के व्यूज, दो हफ्ते में सिर्फ 500 व्यूज मिले हैं। और यहाँ पे देखो एक महीने में सिर्फ 1600 व्यूज मिले हैं। तो उसके बाद यहाँ पे पॉपुलर वीडियो में अगर मैं क्लिक करूं तो ये चेक करो, यहाँ पे नौ लाख सैंतालीस हजार ये भी एक ही महीने में मिले हैं। और यहाँ पे एक महीने में देखो ध्यान से एक लाख तिरसठ हजार व्यूज। अब एक चीज ध्यान से देखो, इस वीडियो का लेंथ देखो 33 मिनट, आधे घंटे से ज्यादा का वीडियो है। चलिए आपको बताता हूं कि कैसे आप बना सकते हो। आपको बस इधर से इधर करना है, कॉपी पेस्ट करना है और कुछ करने की जरूरत नहीं है, और आपका यूट्यूब चैनल भी MONETIZE होगा। इस तरह के और भी बहुत सारे चैनल्स हैं, जैसे मैं इस वीडियो को यहाँ पे प्ले करता हूं तो इसके नीचे ही आपको बहुत सारे चैनल रिकमेंड हो जाएंगे एंड इस तरह की वीडियोस रिकमेंड हो जाएंगी। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं इस वाली वीडियो पे, तो यहाँ पे इकतीस हजार सब्सक्राइबर हैं और वीडियो पे तीन महीने के अंदर ध्यान से देखो दो मिलियन व्यूज मिल गए, दो मिलियन व्यूज। और आपको अपनी आवाज नहीं लगानी है और ना अपना फेस दिखाना है। ये देखो यहाँ पे चार लाख बहत्तर हजार व्यूज, तीन लाख सत्रह हजार व्यूज। तो ये व्यूज आपको भी मिलेंगे, लेकिन इसके लिए आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, अपने मोबाइल से थोड़ा बहुत कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा। तो आपको किस किस एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी इस तरह के वीडियोस बनाने के लिए, वो मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले मैं एक वीडियो प्ले करके दिखाता हूं, अब आप इस वीडियो को ध्यान से देखना।
तो इस वीडियो को मैंने प्ले किया, इस वीडियो में भाई लिटरली कुछ भी नहीं है, इतना हार्ड नहीं है, सिर्फ एक कहानी सुनाई जा रही है यहाँ पे। ये देखो ना तो आपको ऊपर से कोई टेक्स्ट लिखना है, सिर्फ वीडियोस लगानी है और ये भी आपको बिल्कुल फ्री में मिल जाएंगी। आपको बिल्कुल फ्री में मिलेंगी ये वीडियो, कोई कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं पड़ेगा, कोई कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक नहीं आएगा। सिर्फ आपको यहाँ पे इस तरीके से वीडियो चलानी है। और इस तरह के वीडियोस लोग पता कैसे देखते हैं, चला के इधर साइड में रख देते हैं और सुनते रहते हैं। तो आपका जो 4000 घंटे का वॉच टाइम है ये कंप्लीट होने में टाइम नहीं लगेगा। 1000 सब्सक्राइबर एंड 4000 घंटे का वॉच टाइम आपका सिर्फ एक ही वीडियो कंप्लीट कर देगी। ये नहीं कि भाई आपको बहुत टाइम लग जाएगा, एक वीडियो पे 50,000 भी व्यूज आ गए या 30,000 व्यूज आ गए तो भाई वही वीडियो आपका वॉच टाइम कंप्लीट कर देगी। क्योंकि यहाँ पे आपकी वीडियोस का लेंथ जो रहेगा वो रहेगा 30-30 मिनट, 15-15 मिनट, 20-20 मिनट और किसी किसी वीडियो का हो सकता है 40 मिनट भी चला जाए। चलिए बताता हूं कि काम कैसे करना है। मेरे को भी एक चैनल मिला है और इस चैनल पर सब्सक्राइबर देखो कितने हैं, 32,900। और ये जो यहाँ पे वीडियोस अपलोड हो रहे हैं 2 महीने से हो रहे हैं। 2 महीने में वीडियो वायरल कर लिया। ये देखो भाई 2 महीने में वीडियो को वायरल कर लिया, 3 हफ्ते में 3,26,000 व्यूज और एक ही वीडियो ने वॉच टाइम कंप्लीट कर दिया होगा। क्योंकि 45 मिनट का वीडियो है भाई, लोग पूरी पूरी वीडियो भी देखते हैं। इस तरह के वीडियोस क्यों देखते हैं वो तो आप खुद ही समझ जाओगे। और वीडियो देखो 25 मिनट, मतलब 2 महीने के अंदर चैनल ग्रो कर लिया। तो 2 महीने में 30,000 सब्सक्राइबर कम थोड़ी होते हैं। तो आपको सबसे पहले जाना है भाई गूगल क्रोम पर। गूगल क्रोम हर किसी के पास होता है। तो गूगल क्रोम पे जाने के बाद आप जिस भी रिलीजन के वीडियोस बनाना चाहते हो, इस्लामिक रिलीजन के बनाना चाहते हो या जिस भी रिलीजन के आप वीडियोस बनाना चाहते हो, जिसकी स्टोरी सुनाना चाहते हो, वही आप कर सकते हो। मैं आपको एक एग्जाम्पल देकर समझा रहा हूं, आप इसको समझ लेना, इतना काफी है। फिर आप जो भी चाहो उसी तरह के वीडियोस बना सकते हो। तो अभी मैं यहाँ पे सर्च करने वाला हूं, यहाँ पे मैं सर्च करता हूं गौतम बुद्ध पिक। तो यहाँ पे मैंने सर्च किया तो यहाँ पे इनका पिक आ जाएगा, गौतम बुद्धा। तो हम क्या करेंगे, इनका कोई भी फोटो ले लेंगे, कोई भी फोटो डाउनलोड कर लो, ठीक है। अभी के लिए मैं एक फोटो डाउनलोड कर लेता हूं, ये वाला क्लिक करके रखो और डाउनलोड इमेज कर लो, ये हमारा गैलरी में सेव हो गया। अब उसके बाद आपको यहां पे लिखना है, ध्यान से देखो मैं क्या सर्च कर रहा हूं, कहानी। तो यहां पे मैंने कहानी लिख दिया। अब इनकी इतनी सारी कहानी आ जाएंगी भाई, इतनी सारी कहानी आ जाएंगी। चलिए मैं यहां पे चला जाता हूं। आप कहानी की जगह अगर स्टोरी सर्च करोगे तो ज्यादा बेहतर रहेगा, गौतम बुद्धा स्टोरी। तो यहां पे उसके बाद क्लिक करता हूं तो यहां पे कुछ मोटिवेशनल कहानियां हैं इनकी। तो ये देखो एक बार, इनका एक पूरा पैराग्राफ हमारे सामने आ चुका है। तो हमें क्या करना है, जो भी आप वीडियो बनाना चाहते हो इस तरीके से आपको सर्च करना है। आपको इतनी कहानी मिल जाएंगी, हजारों टॉपिक्स आपके पास एडवांस में रहेंगे, इतनी सारी कहानी कहानी आपको गूगल क्रोम पे मिल जाएंगी। तो आपको क्या करना है, इसको यहां पे पढ़ो, ध्यान से देखो क्या लिखा हुआ है।
तो इसको हम यहां से यहां तक कॉपी करेंगे, ठीक है। अभी सिर्फ इतना कॉपी करना है, आप चाहो तो इतना भी कर सकते हो, नीचे तक भी कर सकते हो। तो इतना आपको कॉपी कर लेना है। तो इसको कॉपी करने के बाद आपको एक वेबसाइट पे जाना है। आप अगर गूगल क्रोम पे इतना लिख दोगे टेक्स्ट टू वॉइस एआई, बस आपको इतना लिखना है तो आपको दुनिया भर की वेबसाइट मिल जाएंगी। आप किसी भी वेबसाइट पर क्लिक कर देना। यहां पे आने के बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले लैंग्वेज सिलेक्ट करनी है। तो अभी हिंदी लैंग्वेज में हमने कॉपी किया तो मैं यहां से हिंदी सिलेक्ट करूंगा। हिंदी सिलेक्ट करने के बाद आपको नीचे की तरफ, तो अभी हमें कुछ नहीं करना, सिर्फ यहां पे क्लिक करके रखना है और जो आपने कॉपी किया इसको यहां से कट करके हम क्लिक करके रखेंगे और पेस्ट कर देंगे। तो हमने यहां पे पेस्ट कर दिया। तो उसके बाद आपको क्या करना है, नीचे की तरफ प्ले करके देखना है।
एक बार भगवान बुद्ध जेतवन विहार में रह रहे थे। भिक्षु चक्षुपाल भगवान से मिलने के लिए आए थे। उनके आगमन के साथ उनकी दिनचर्या, व्यवहार और।
तो समझ गए ना आप, मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं। आपने कॉपी किया और यहां पे पेस्ट कर दिया। तो यहां पे आपने पेस्ट कर दिया। देखो यहां पे ये लिखा हुआ है, जब आप इस छोटे से एरो पर क्लिक करोगे तो यहां पे और भी बहुत सारी वॉइस मिलेंगी। ये देखो कितनी सारी वॉइस हैं। तो मैं यहाँ पे ये वाली वॉइस को क्लिक करता हूं और अब ये सुनकर दिखाऊंगा कि इसमें कैसी आवाज आती है। आपको यहां से वॉइस ओवर लेना है बस। तो चलिए अभी थोड़ा सा लोडिंग चल रहा है, बहुत सारा टेक्स्ट है ना, तो इसलिए थोड़ा सा लोडिंग में टाइम लग रहा है।
बार भगवान बुद्ध जेतवन विहार में रह रहे थे। भिक्षु चक्षुपाल भगवान से मिलने के लिए आए थे।
तो समझ गए, आपको इस तरह की कहानियां यूट्यूब पर अपलोड करनी है। तो ये कहानियां लोग पढ़ना कम पसंद करते हैं और बहुत सारे लोग पढ़ते भी हैं, लेकिन सुनना ज्यादा पसंद करते हैं, सुनना ज्यादा से ज्यादा पसंद करते हैं। तो आपको क्या करना है, इस तरीके से कोई भी कहानी यहाँ पे पूरी की पूरी पेस्ट कर देनी है। तो कहानी लाकर आपने यहाँ पे कॉपी करके पेस्ट कर दी, गूगल क्रोम से कॉपी किया, यहाँ पे पेस्ट कर दिया। तो यहाँ पे आपको एक छोटा सा बटन दिख रहा होगा, देखो डाउनलोड का, तो आपको इस डाउनलोड वाले बटन पर क्लिक करना है। तो जब आप डाउनलोड करोगे, ये देखो भाई डाउनलोड हो गया और ये हमारी गैलरी में भी आ चुका है। तो अभी हमारा ये समझो 27 सेकंड का वीडियो रेडी हो चुका है भाई। 27 सेकंड का हमने ऑडियो डाउनलोड कर लिया। अब आपको क्या करना है, काइन मास्टर एप्लीकेशन में जाना है। देखो हर किसी के पास ये एप्लीकेशन होगा, अगर आप एक यूट्यूबर हो तो आपको काइन मास्टर एप्लीकेशन को ओपन करना है। काइन मास्टर ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे मीडिया पर क्लिक करना है। मीडिया पर क्लिक करोगे तो अब आपको यहाँ पे सिर्फ इमेज लगाने हैं। अब हम गौतम बुद्धा की कहानी को यहाँ पे एडिट करने वाले हैं, तो आप गौतम बुद्धा की पिक गूगल क्रोम से जितनी चाहो उतनी डाउनलोड कर सकते हो। अनलिमिटेड पिक्स आपको मिल जाएंगी, जितनी पिक्स आप चाहो उतनी डाउनलोड कर सकते हो। अलग-अलग तरह की आपको पिक्स मिल जाएंगी। तो मैंने ऑलरेडी एक डाउनलोड किया हुआ है, तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। सिर्फ आपको इस तरीके से क्लिक करना है और यहाँ पे आपका ऐड हो जाएगा। तो अभी मैंने गूगल क्रोम पे सर्च किया गौतम बुद्धा पिक 16:9, ताकि मैं इनको इजीली डाउनलोड कर सकूं। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, किसी भी पिक्चर पर आपको क्लिक करना है। डाउनलोड करने का प्रोसेस सिंपल सा होता है, क्लिक करो और इस पर क्लिक करके रखो और इसको डाउनलोड कर लो। ये डाउनलोड हो गया।
अगली वीडियो पे जाते हैं, यहाँ पे क्लिक करके रखते हैं, इसको मैंने डाउनलोड कर लिया। तो इस तरह से आपको बहुत सारी पिक्चर डाउनलोड कर लेनी है। तो मैं मीडिया पर क्लिक करता हूं और जो मैंने पिक्चर डाउनलोड की उन दोनों पिक्चर को मैं यहाँ पे ऐड कर लेता हूं। तो मैंने ऐड कर लिया। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे येलो वाली पट्टी को पकड़ के आगे खींच देना है। तो इस तरीके से आप इसको जितनी मिनट का चाहो उतनी मिनट का खींच सकते हो। यहाँ पे आप अलग-अलग इमेज भी डाउनलोड कर सकते हो, ऐड कर सकते हो। जरूरी नहीं कि आपको एक ही इमेज डाउनलोड करना है। तो एक इमेज मैंने यहाँ पे ऐड करना है। तो यहाँ पे ऐड करने के बाद वापस से मैं मीडिया पर क्लिक करता हूं और यहाँ पे डाउनलोड पर क्लिक करता हूं। फिर से मैंने एक पिक्चर ऐड कर लिया। तो इस पिक्चर का लेंथ जितना मैं रखना चाहूं उतना कर सकता हूं, ठीक है। तो उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे अब उस ऑडियो को ऐड करना है। उस ऑडियो को कैसे ऐड करोगे, यहाँ पे देखो लिखा हुआ है ऑडियो। तो जब आप ऑडियो पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे वो फाइल ढूंढनी है जो आपने डाउनलोड किया था। चलिए मैं उसको देखता हूं। तो अभी मैंने उस ऑडियो को ढूंढ लिया। ये देखो यहाँ पे मैं प्लस पर क्लिक करूंगा, प्लस पर क्लिक करते ही ये ऑडियो मेरा यहाँ पे ऐड हो गया। तो अभी मैंने सिर्फ एग्जाम्पल के लिए एक ही ऑडियो डाउनलोड किया था। आपको पूरी एक स्टोरी कॉपी करनी है। जैसे गूगल क्रोम से मैंने स्टार्टिंग में कॉपी किया था, आपको पूरी कॉपी करनी है। तो यहाँ पे मैं इसके साउंड फुल करता हूं और अभी आप देखना ये किस तरीके से प्ले होगा। तो मैं प्ले करता हूं।
एक बार भगवान बुद्ध जेतवन विहार में रह रहे थे। भिक्षु चक्षुपाल भगवान से मिलने के लिए आए थे।
बस आपको इस तरीके से यहाँ पे ऐड करना है, कुछ भी एडिटिंग करने की जरूरत नहीं है, वॉइस आपका ऑटोमेटिक परफेक्ट जा रहा है। और बस आपको बीच-बीच में क्या करना है, जैसे एक लाइन खत्म होगा, यहाँ पे आने के बाद इसको कट मारो और यहाँ पे स्प्लिट कर दो, ये जो एक्स्ट्रा ये फोटो है इसको डिलीट कर दो, यहाँ पे फोटो चेंज होता रहेगा। अब ऐसे डायरेक्ट फोटो चेंज होएगा तो अच्छा सा नहीं लगेगा। यहाँ पे इफेक्ट डाल देना, यहाँ पे इस पे क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारे इफेक्ट मिल जाएंगे, अलग-अलग प्रकार के इफेक्ट मिल जाएंगे, जो आप चाहो वो वाला इफेक्ट यहाँ पे डाल सकते हो। चलिए मैं कोई ऐसे नॉर्मली इफेक्ट डाल देता हूं ताकि अच्छा लगे। तो अभी मैंने यहाँ पे ये वाला इफेक्ट डाल दिया। देखो जैसे यहां से मैं प्ले करता हूं,
निंदा करनी शुरू कर दी कि उन्होंने।
देख रहे हो, तो यहाँ पे इस तरीके से फोटो चेंज हो गया। तो अभी एक स्टोरी लाइन हमारा कंप्लीट हो गया, यहां तक मतलब एक पॉइंट हमारा कंप्लीट हो गया 30 सेकंड के अंदर अंदर। तो इस तरीके से आपको 4-5 पैराग्राफ कॉपी करने हैं या फिर आप 20 पैराग्राफ कॉपी कर लो, ठीक है। पूरी कहानी के कितने पैराग्राफ होते हैं चलो मैं आपको दिखाता हूं। आपको अपनी वीडियो का टाइटल क्या रखना है उसका आइडिया आपको यहां से मिल जाएगा। जैसे अभी मैं आ चुका हूं यहां पे कहानी नंबर 3 पे, तो यहां पे लिखा हुआ है अमृत की खेती। तो ये एक आपका वीडियो का टॉपिक हो गया, टाइटल भी आपका यही हो गया, थंबनेल भी यहां से मिलेगा। अब आपको क्या करना है, यहां से इस स्टोरी को कॉपी करना है और इसको यहां से कॉपी करते जाना है। इसको यहां से यहां तक कॉपी कर लिया, उसके बाद आपको नीचे तक कॉपी कर लेना है, यहां तक कॉपी कर लो पहले, उसके बाद इसको ऑडियो में कन्वर्ट कर लो, उसके बाद फिर यहां से कॉपी करना शुरू करो। तो एक स्टोरी देखो कितना लंबा होता है, बीच बीच में ऐड आता है ना, तो थोड़ा थोड़ा सा कॉपी कर लेना। दुनिया भर की भाई आपको स्टोरियां मिल जाएंगी, जितनी आप चाहो उतनी स्टोरी आपको मिल जाएंगी।
अलग अलग टॉपिक पे मिल जाएगी। तो इस तरीके से आपको कॉपी करना है, फिर वही ऑडियो में कन्वर्ट करना है और काइन मास्टर में जाकर एडिट कर लेना है। तो अभी मैंने काइन मास्टर में एक और ऑडियो ऐड कर लिया, तो यहाँ पे यहाँ तक मेरा वीडियो रेडी हो चुका है। तो एक मिनट का वीडियो तो यहाँ से दो जो छोटे छोटे से पैराग्राफ थे उनसे ही रेडी हो गया। तो उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है, जब आपका वीडियो एंड हो जाएगा तो यहाँ पे कैंची वाले आइकन पर क्लिक करके स्प्लिट कर दो और ये जो इधर वाला पार्ट है इधर डिलीट पर क्लिक कर दो, ठीक है। तो अभी एक मिनट का वीडियो मैंने आपको रेडी करके भी दिखा दिया, बहुत आसान है, जब आप खुद से करोगे तो इधर से उधर चुटकियों में कर लोगे। तो इतना करने के बाद आपको ऊपर की तरफ एक्सपोर्ट पर क्लिक करना है। अब यहां से आपको एफ एच डी मतलब फुल एच डी 60 एफ पी एस में वीडियो को एक्सपोर्ट मार देना है। तो यहाँ पे मैं सेव एज वीडियो कर देता हूं और उसके बाद थंबनेल बताता हूं कि कैसे बनेगा। अब आप यहाँ पे ध्यान से देखो, आपको थंबनेल के आइडियाज देता हूं। आपको थंबनेल बनाने में कोई इतना ज्यादा टाइम नहीं देना पड़ेगा कि आपको घंटों लग जाएंगे। थंबनेल बनाना बहुत आसान है भाई, आपको सिर्फ यही तो वर्ड्स ही तो लिखने हैं। तो थंबनेल कैसे बनेगा उसके लिए आपको सबसे पहले एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है जिसका नाम है पिक्सल लैब। तो ये एप्लीकेशन आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। तो इस एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले नीचे क्लिक करना है, उसके बाद इमेज साइज आएगा, आपको यहाँ पर इमेज साइज पर क्लिक करना है। कस्टम पर क्लिक करने के बाद आपको यूट्यूब थंबनेल पर क्लिक करना है, उसके बाद आपको ओके कर देना है। तो ओके करने के बाद आपका यूट्यूब थंबनेल का साइज बन जाएगा। तो उसके बाद ये जो न्यू टेक्स्ट लिखा हुआ है ऊपर से आप इसको डिलीट भी कर सकते हो, ठीक है। अब आपको यहाँ पे देखो कलर ऑप्शन आएगा, कलर पर जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ से आप कोई भी एक कलर ले सकते हो, ग्रेडियंट कलर भी ले सकते हो, जैसा कलर आप चाहो वैसा कलर ले सकते हो। तो अभी मैं कलर पर क्लिक करके ब्लैक कलर यहाँ पे ले लेता हूँ। तो ब्लैक कलर मैंने ले लिया। अब आपको जाना है गूगल क्रोम पे। जब आप गूगल क्रोम पे जाओगे तो यहाँ पे सर्च करो, आपको गौतम बुद्धा की इमेज ले लेनी है। मैं ये वाली इमेज ले लेता हूँ, या आप इस पीएनजी ले लो। तो यहाँ पे पीएनजी सर्च करता हूँ ताकि थंबनेल में पीएनजी कट ना करना पड़े। तो चलो यहाँ पे मेरे को पीएनजी मिल गई। तो आपको पीएनजी डाउनलोड कर लेना है या फोटो डाउनलोड कर लेना, उसका पीएनजी कट कर लेना, बैकग्राउंड रिमूव कर देना। तो उसके बाद आपको आना भाई पिक्सल लैब एप्लीकेशन में। पिक्सल लैब ओपन करने के बाद आपको बीच वाले पर क्लिक करना है और इंपोर्ट पर क्लिक करना है। देन आपको यहाँ पे ये वाला इमेज ले लेना है। तो अभी आप देख सकते हो उसका पीएनजी कट है। तो उसके बाद इसको तो बिल्कुल इस तरीके से साइड में करके लगा दो। अब आपकी वीडियो का जो भी टॉपिक है, जैसे मैं यहाँ पे ए पर क्लिक करूंगा, टेक्स्ट पर क्लिक करता हूं, ठीक है। अब यहाँ पे आपको हिंदी में लिखना है, हिंदी वाले कीबोर्ड से आप यहाँ पे हिंदी में लिख सकते हो। तो आपकी वीडियो का टॉपिक कुछ भी हो सकता है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ कामयाब कैसे बने। तो आपकी जो भी कहानी है उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे टॉपिक लिखना है। तो इतना लिखने के बाद देखो मैं इसको सीधा करता हूँ यहाँ पे, तो आपको यहाँ पे बहुत सारे फॉन्ट मिल जाएंगे। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो एक से एक फॉन्ट है। यहाँ पे ए पर क्लिक करता हूँ तो आपको बहुत सारे फॉन्ट मिल जाएंगे अलग-अलग प्रकार के। तो जो फॉन्ट आपको सही लगे वो फॉन्ट यहाँ पे ले लो। तो अभी मैं यहाँ पे एक क्वेश्चन मार्क भी लगा देता हूँ।
तो इतना करने के बाद आप इसमें जो करना चाहो वो कर सकते हो। इसके पीछे मान लो भाई आपको बैकग्राउंड लगाना है, तो उसके लिए आपको यहाँ पे थोड़ा सा आगे की तरफ चलना है। यहाँ पे लिखा हुआ है बैकग्राउंड, तो इसको इनेबल कर दो। पीछे की तरफ जो कलर लेना है वो कलर ले लो। तो उसके बाद इसको ऊपर नीचे से जहां करना चाहो वहां तक इस बैकग्राउंड को कर सकते हो। लेफ्ट राइट जितना करना चाहो लेफ्ट राइट उतना कर सकते हो। तो इसको मैं राइट साइड भी बढ़ा देता हूं, तो राइट साइड बढ़ गया, लेकिन ये ऊपर की तरफ आ गया पिक्चर के। तो यहाँ पे क्लिक करो और यहाँ पे देखो लिखा हुआ है टू बैक, तो टू बैक कर दो, ये बैक चला जाएगा। तो यहाँ पे कामयाब कैसे बने इतना हो गया। ये एग्जाम्पल के लिए मैं आपको समझा रहा हूं। अब किसी थंबनेल को बनाने के लिए बहुत आसान है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है चिंता से खुद का नाश मत करो। चलो हम नीचे की तरफ लिख देते हैं चिंता से खुद का नाश मत करो। न्यू टेक्स्ट हमने यहां से लिया, चलो फटाफट लिख देता हूं। तो इतना लिखने के बाद मैं इस बार कलर ले लेता हूं, यहां पे क्लिक करके स्काई ब्लू कलर ले लेता हूं। तो प्लस पर क्लिक करूंगा, जो भी कलर लेना चाहूं मैं वो कलर ले सकता हूं। और जो भी आपको फॉन्ट लेना है यहाँ पे फॉन्ट पर जाओ और जो भी फॉन्ट लेना है आपको वो वाला फॉन्ट ले लो जो बढ़िया लगता है हिंदी वाले में। तो इतना करने के बाद अगर आप इसको स्ट्रोक देना चाहते हो तो स्ट्रोक पर क्लिक करो, इसको इनेबल कर दो। जो भी स्ट्रोक देना है, ब्लैक कलर से देना है, व्हाइट कलर से देना है, जिससे भी आपको स्ट्रोक देना है उससे स्ट्रोक दे सकते हो। तो अभी मैं इसको किसी डार्क कलर से स्ट्रोक देता हूं। तो मैंने इस कलर से इसको स्ट्रोक दे दिया। जैसा आप देना चाहो वैसे दे सकते हो। अभी तो मैं एग्जांपल के लिए बना के दिखा रहा हूं। तो कुछ इस तरीके से इसको यहाँ पे लिख देना है। अब और भी कोई फोटो यूज करना है, देखो यहाँ पे जैसे और भी फोटो हैं, देख रहे हो यहाँ पे किस तरीके से फोटो यूज करने हैं। तो सारे के सारे पीएनजी आपको गूगल क्रोम पे मिल जाएंगे। तो अभी मैं यहाँ पे कोई और फोटो साइड में लगाता हूँ, जैसे मैं एग्जाम्पल के लिए कोई भी फोटो लगा देता हूँ, ये वाला फोटो लगा देता हूँ। तो अभी मैंने ये वाला फोटो सिलेक्ट कर लिया, तो मैं इसको यहाँ पे कुछ इस तरीके से साइड में लगा देता हूँ, ठीक है। और इसको जिस तरीके से चाहो, या अगर आप इसको बड़ा करके लगाना चाहो बड़ा करके भी लगा सकते हो, इतना बड़ा करके लगा सकते हो। अब ये जो है पीछे लिखा हुआ है, यहाँ पे क्लिक करके आप इसको टू फ्रंट भी कर सकते हो। अब टू फ्रंट करने के बाद इसको जितना चाहो आप उतना छोटा बड़ा जैसे चाहो वैसे कर सकते हो। अब ये बैकग्राउंड आगे पीछे हो गया, तो यहाँ पे जाना, बैकग्राउंड को आप इस तरीके से ऊपर नीचे जैसे चाहो वैसे कर सकते हो। तो भाई थंबनेल बनाना इतना आसान है कि आप एक बार जब ट्राई करोगे तो खुद ही सीख जाओगे। बहुत आसान है थंबनेल बनाना। मैंने एक प्रॉपर वीडियो भी बनाया हुआ है कि थंबनेल कैसे बनाते हैं, आप उस वीडियो को देख लेना, ए टू जेड सीख जाओगे, बच्चे से बच्चा थंबनेल को सीख जाता है। अब आपको टाइटल एंड टैग्स कहां से लेकर आने हैं, अब चलो हम इनकी पॉपुलर वीडियो पे चलते हैं। तो इनकी हमने इस वाली वीडियो पर क्लिक किया, तो यहाँ पे वीडियो पर देखो टाइटल क्या लिखा हुआ है। तो आप जिस कहानी का वीडियो बना रहे हो उसी के ऊपर हेडलाइन होता है, तो उसी के अकॉर्डिंग आप टाइटल लिख सकते हो। ये तो यार आप इतना दिमाग तो खुद भी लगा सकते हो। तो किसी भी वीडियो के टैग्स देखने हैं, यहाँ पे शेयर बटन पर क्लिक करो, इसका लिंक कॉपी कर लो। तो लिंक कॉपी करने के बाद एक एप्लीकेशन आता है टैग यू, तो आपको टैग यू एप्लीकेशन में जाना है, ये आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। तो उसके बाद आपको यहाँ पे जाना है गेट टैग्स फ्रॉम यूआरएल, तो यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है।
तो यहाँ पे चेक करते हैं कि क्या-क्या टैग्स लगे हुए हैं। तो हमारे सामने इस वीडियो के टैग्स आ चुके हैं। अगर आप चाहो तो इस तरीके से टैग्स यहाँ से कॉपी करो, एक क्लिक करो नीचे की तरफ, सारे के सारे टैग्स कॉपी हो जाएंगे। आप इसको अपनी वीडियो में लगा सकते हो। तो वीडियो को अपलोड कैसे करना है, सबसे पहले यूट्यूब पर जाओ। यूट्यूब पर जाने के बाद प्लस वाले आइकन पर क्लिक करो, यहाँ पे अपलोड अ वीडियो पर क्लिक करो। तो उसके बाद उस, उस वीडियो को सिलेक्ट कर लो जो आपने यहाँ पे एडिट किया। तो भाई उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे टाइटल लिखना है, जो भी आपका टाइटल हो सकता है, एक्स वाई जेड। अभी मैं कुछ भी लिख देता हूँ, आपकी वीडियो का जो टाइटल रहेगा वो लिखो। उसके बाद आपको क्या करना है, अनलिस्टेड करना है, यहाँ से अनलिस्टेड वीडियो को नेक्स्ट पर क्लिक करो, यहाँ पे नो पर क्लिक करो, अपलोड वीडियो पर क्लिक कर दो। तो अभी आपका वीडियो अपलोड हो जाएगा। तो वीडियो अपलोड होने देते हैं। तो वीडियो अपलोड होने के बाद आपको जाना है भाई वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन में। तो आपको गूगल वो सॉरी प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। देखो मैं यहाँ से अभी देख लेता हूँ यूट्यूब स्टूडियो। तो आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना, यहाँ पे सब कुछ दिखा देगा, आपकी वीडियो का एनालिटिक्स दिखा देगा। तो ये चेक करो, मैंने जो वीडियो अपलोड किया वो यहाँ पे आ चुका है। तो अभी अनलिस्टेड है वीडियो। तो आप अपनी वीडियो में थंबनेल लगाना चाहते हो, जो भी लगाना चाहते हो, यहाँ पे क्लिक करो, पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक करोगे तो कस्टम थंबनेल पर जाकर आप इजीली थंबनेल भी लगा सकते हो। आपको अपनी वीडियो का टाइटल जो भी लिखना है टाइटल लिख सकते हो, डिस्क्रिप्शन लिखना चाहते हो, जैसे यूट्यूब पर मैंने अभी आपको दिखाया, जैसे इस बंदे ने इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन यहाँ पे ये लिखा हुआ है, देख रहे हो, इस तरीके से डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है, दो चार हैशटैग लगाए हुए हैं। तो इस तरीके से आप अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी हैशटैग्स लगा सकते हो, इस तरीके से डिस्क्रिप्शन लिख सकते हो। तो डिस्क्रिप्शन लिखने के बाद अनलिस्टेड पर क्लिक करो, पब्लिक पर क्लिक करो और ऊपर आपको सेव पर क्लिक करना है, आपका वीडियो यूट्यूब पर पब्लिक हो जाएगा। बस ये है भाई सिंपल सा काम। अब ये जरूरी नहीं है कि आपकी एकदम से वीडियो वायरल हो जाएगी। स्टार्टिंग में देखो वीडियो पे व्यूज आते ही कहाँ हैं, आते तो नहीं। देखो ध्यान से देखो, एक महीने में आठ सौ सत्तानवे व्यूज और एक महीने में एक लाख तिरसठ हजार व्यूज, इस तरीके से आपको यहाँ पे व्यूज मिलते हैं। मान लो भाई आपकी कोई वीडियो चली गई बीस पच्चीस मिलियन, तो सोचो आप कितना पैसा कमाने वाले हो। और भाई आठ मिनट से ज्यादा की जितनी भी वीडियो होती है उन पर मल्टीपल एड्स लगते हैं। तो एक हजार व्यूज पे अगर एक डॉलर भी मिल रहा है तो सोचो बीस पच्चीस मिलियन व्यूज पे कितने डॉलर आपके बनने वाले हैं। तो अगर आपको फेस नहीं दिखाना है और वॉइस भी नहीं दिख, बोलना भी नहीं है, तो ये चैनल शुरू कर दो। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। कोई भी क्वेश्चन है कमेंट करके पूछ लो, और साइड में लोगो आ गया होगा junnu ki TECH का, तो भाई यहां पे क्लिक करके सब्सक्राइब भी कर लो। इस तरह के वीडियोस मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूं, और वीडियो को लाइक जरूर करके जाना। तो मैं आपसे मिलता हूं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखें एंड बाय बाय।